हेलो बच्चों, आपका अपने Tutor Talk Channel में स्वागत है। आज की वीडियो में हम class 9 maths की Exercise 2.3 का Question No 2 सोल्व कर रहे हैं, जिसकी स्टेटमेंट है use the factor theorem to determine whether g x is a factor of p x in each of the following case. तो हमें दो पॉलिनोमियल बच्चों गिवन है, पहली पी एक्स और सेकंड है जी एक्स। और हमने ये बताना है, जैसे जी एक्स की पॉलिनोमियल यहाँ पर क्या है, x plus one first part में, कि ये जो जी एक्स वाली पॉलिनोमियल है क्या वह इस पी एक्स वाली पॉलिनोमियल का फैक्टर है कि नहीं। तो उसके लिए वैसे ही जैसा हमने फर्स्ट क्वेश्चन में किया था कि जो हमें जी एक्स की वैल्यू जो भी दी होगी, तीन पार्ट्स है, तीनों में अलग अलग हैं। मैं फर्स्ट पार्ट के लिख रहा हूँ जैसे एक्स प्लस वन है, तो यहाँ से हमने जीरो को फाइंड आउट करना है। कहने का मतलब जो पॉलिनोमियल होगी उसे हमने इक्वल कर देना है जीरो, और वहाँ से हम x की वैल्यू को निकालेंगे, और जो x की वैल्यू आएगी उसे पी एक्स वाली पॉलिनोमियल में फिल किया जाएगा और कैलकुलेशन के बाद चेक किया जाएगा कि फाइनल आंसर जीरो आता है कि नहीं। अगर जीरो आ गया तो yes it is the factor of p x, अगर नहीं तो नो लिखेंगे। तो जैसे जैसे सम करेंगे आपको ज़्यादा क्लियर होगा। जैसे फर्स्ट पार्ट की स्टेटमेंट है p x equal two x cube plus x square minus two x minus one, और जी एक्स की है एक्स प्लस वन। पहले इसे मैं बोर्ड पे लिख लेता हूँ। तो यहाँ पर हमने दोनों स्टेटमेंट को लिख लिया है। जी एक्स वाली पॉलिनोमियल से हम जीरो निकालेंगे, कहने का मतलब एक्स की वैल्यू निकालेंगे। कैसे निकाली जाती है, जैसे एक्स प्लस वन हमें गिवन है जी एक्स की वैल्यू, इसे कर दिया इक्वल जीरो, और यहाँ से एक्स की वैल्यू निकाल ली, प्लस वन है, इधर जाकर क्या हो जाएगा माइनस वन। अब ये वाली वैल्यू हम फर्स्ट वाली पॉलिनोमियल में फिल करेंगे, जैसे पी एक्स है तो इसे हम लिख देंगे माइनस वन, और जहाँ जहाँ पर पी एक्स वाली पॉलिनोमियल में एक्स है वहाँ वहाँ पर हम माइनस वन लिख देंगे। टू एक्स क्यूब है तो एक्स की जगह पे माइनस वन की क्यूब, फिर प्लस का साइन है प्लस उतार लिया, फिर एक्स स्क्वायर है तो हमने एक्स नहीं लिखना माइनस वन लिखना है, माइनस वन का स्क्वायर, फिर माइनस का साइन है वो लिख लिया, फिर टू है टू लिख सकते हैं, एक्स की जगह पे क्या लिखेंगे माइनस वन, और लास्ट में है माइनस वन। अब माइनस वन का क्यूब क्या होता है, जब भी माइनस वन की पावर ओड में होगी तो माइनस में ही आंसर आएगा, क्योंकि वन को जितनी बार भी आपस में मल्टीप्लाई करें तो वन ही रहता है।
तो ये माइनस वन आ गया। और माइनस वन का स्क्वायर, अगर माइनस वन की पावर इवन में हो, सम संख्या हो, तो आंसर प्लस में आता है, क्योंकि अगर माइनस वन को टू टाइम आपस में मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस से माइनस कैंसिल और प्लस वन आएगा। और अगर तीन बार करना हो, जैसे तीन बार अगर करते, जैसे यहाँ पे मैंने माइनस वन क्यों लिखा है कि ये दो माइनस वन है तो माइनस से माइनस कैंसिल और एक माइनस एक्स्ट्रा है तो माइनस वन आंसर आएगा। अब हम नेक्स्ट करते हैं इसका। ये माइनस वन को टू से जब मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा प्लस टू, क्योंकि माइनस वन और माइनस वाले को मल्टीप्लाई करो तो प्लस में आंसर आता है। लास्ट में है माइनस वन। अब ये माइनस वन जब टू से मल्टीप्लाई होगा तो माइनस टू आएगा, तो यहाँ पर है प्लस वन, ये प्लस टू और ये माइनस वन। अब यहाँ पर नेगेटिव नेगेटिव नंबर को अलग प्लस कर सकते हो, पॉजिटिव पॉजिटिव को अलग। वन और टू प्लस थ्री, पॉजिटिव वालों को प्लस करेंगे प्लस में आंसर आएगा, नेगेटिव वालों को प्लस करेंगे तो नेगेटिव में। माइनस टू और माइनस वन आपस में प्लस होंगे तो माइनस थ्री, और आंसर क्या आ गया जीरो। थ्री में से थ्री लेस किया जीरो। अगर आंसर जीरो आ जाता है तो आप लिखेंगे बाय फैक्टर थ्योरम जो जी एक्स है is a factor of P x. कहने का मतलब ये जो जी एक्स की वैल्यू है ये पी एक्स वाले पॉलिनोमियल की का फैक्टर है। अब सेकंड पार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर टू के सेकंड पार्ट के स्टेटमेंट को हमने यहाँ पे लिख लिया है, जो कि है x cube plus three x square plus three x plus one, वो जी एक्स वाली है एक्स प्लस टू। अब इसमें भी वही प्रोसेस कि हमने बताना है कि ये जो जी एक्स वाली पॉलिनोमियल है क्या वो पी एक्स वाली पॉलिनोमियल का फैक्टर है कि नहीं। तो वही टेक्निक, सबसे पहले इसकी जीरो से निकालेंगे, मतलब एक्स की वैल्यू निकालेंगे। एक्स की वैल्यू कैसे निकाली जाती है, जैसे यहाँ पर हम x प्लस टू जो कि जी एक्स वाली पॉलिनोमियल है उसे इक्वल जीरो लिख देंगे। यहाँ से x की वैल्यू निकल आएगी माइनस टू, प्लस टू है, उधर जाकर इसका साइन चेंज होगा और जो वैल्यू आएगी वो हम फर्स्ट पॉलिनोमियल में फिल करके चेक करेंगे कि फाइनल आंसर जीरो आता है कि नहीं। जैसे माइनस टू आया है तो यहाँ पर फर्स्ट वाली पॉलिनोमियल में मैं माइनस टू लिख दूंगा जहाँ जहाँ पर एक्स है, तो एक्स क्यूब मतलब माइनस टू का क्यूब, फिर प्लस है थ्री, माइनस टू का स्क्वायर मीन एक्स का स्क्वायर मीन माइनस टू का square, plus three x plus three x के जगह पे क्या लिखेंगे माइनस टू, और बाद में है लास्ट में है प्लस वन। अब माइनस टू का क्यूब अगर हम निकालते हैं तो यहाँ पे मैं थोड़ा कर देता हूँ, माइनस टू को तीन बार मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, टू टू का फोर, फोर टू का एट आंसर आ रहा है। अब यहाँ पर माइनस आएगा कि नहीं, पहले फर्स्ट टू माइनस तो कैंसिल हो जाएंगे, एक माइनस बचता है तो वो यहाँ पर आएगा माइनस। तो यहाँ पर आ गया बच्चों minus eight plus minus two को अगर माइनस टू से मल्टीप्लाई किया जाता है तो फोर आएगा, तो क्या माइनस आएगा? नहीं आएगा, माइनस से माइनस कैंसिल हो गया। तो थ्री के साथ आ गया टू टू का फोर, और ये माइनस टू और प्लस थ्री जब आपस में मल्टीप्लाई होंगे सिक्स आएगा, और एक नंबर प्लस का एक माइनस का तो माइनस में आएगा माइनस सिक्स, और लास्ट में प्लस वन। अब यहाँ पर माइनस एट, थ्री फोर का twelve, minus six plus one. अब जो नेगेटिव नंबर है उन्हें आप अलग से जोड़ सकते हो, पॉजिटिव नंबर को अलग से। चलो मैं पॉजिटिव नंबर को पहले जोड़ लेता हूँ, ट्वेल्व और वन थर्टीन आ गया। और जब नेगेटिव नंबर को प्लस करोगे तो आंसर भी नेगेटिव नंबर में ही आएगा, माइनस एट और माइनस सिक्स माइनस फोर्टीन, और सोल्व करने के बाद आ गया माइनस वन। तो यहाँ पर जो आंसर जीरो नहीं आया है, तो हम इसका आंसर लिखेंगे by factor theorem, G x is not factor of P x. अगर आंसर जीरो ना आए तो हम यही लिखते हैं कि ये जो जी एक्स वाला पॉलिनोमियल है वो पी एक्स वाले पॉलिनोमियल का फैक्टर नहीं है। अब थर्ड पार्ट करते हैं इस क्वेश्चन का। तो थर्ड पार्ट की स्टेटमेंट है x cube minus four x square plus x plus six, जिसे हमने यहाँ पे उतार लिया, वो जी एक्स की है एक्स माइनस थ्री। इसमें भी वही चीज़ बतानी है कि क्या जी एक्स जो पॉलिनोमियल है वह पी एक्स पॉलिनोमियल का फैक्टर है कि नहीं। उसके लिए यहाँ से हम जीरो निकालेंगे, कहने का मतलब एक्स की वैल्यू निकालेंगे। क्या प्रोसीजर होता है, एक्स माइनस थ्री है, इक्वल करेंगे जीरो। यहाँ से एक्स की वैल्यू निकालनी है, माइनस थ्री है, उधर जाकर होगा प्लस थ्री, माइनस थ्री है, उधर जाकर हो गया प्लस थ्री, माइनस हट गया। अब इस थ्री को हम फर्स्ट वाले पॉलिनोमियल में जहाँ जहाँ पर एक्स है वहाँ वहाँ पर फिल करेंगे। एक्स क्यूब मतलब थ्री का क्यूब, माइनस का साइन है, फिर फोर एक्स स्क्वायर है, फोर के साथ थ्री का स्क्वायर, फिर प्लस एक्स है तो वहाँ पर हमने थ्री फिल करना है जहाँ जहाँ पर एक्स है, उसके बाद है प्लस सिक्स। तो यहाँ पर थ्री का क्यूब यानी कि थ्री को आपस में तीन बार मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री थ्री का नाइन, नाइन थ्री का ट्वेंटी सेवन, तो यहाँ पर आ गया ट्वेंटी सेवन माइनस थ्री का स्क्वायर यानी कि थ्री थ्री का नाइन और प्लस थ्री और plus six, twenty seven four nine का थर्टी सिक्स होगा, और ये हम एक बार ऐसे ही उतार लेते हैं थ्री प्लस सिक्स। अब इनको आपस में प्लस माइनस करते हैं। अगर पॉजिटिव नंबर वालों को हम ऐड करें आपस में तो सत्ताईस और तीन कितना होगा, सत्ताईस और तीन होगा तीस, तीस और छः होगा छत्तीस, और ये है माइनस छत्तीस, दोनों को लेस कर कर आ गया जीरो। अगर जीरो आ जाता है तो हम कहेंगे yes by factor theorem g x is a factor of p x. तो यहाँ पर 2.3 का Question No 2 सोल्व हो चुका है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को SUBSCRIBE करना ना भूलें। Thanks for Watching.